हेलो एंड वेरी गूड आप्टरनून तो आल, योर मॉस्ट वेलकम तो माई चैनल कभीता इस हेर, जैसा कि आप फर्स्ट इमेज में देख सकते हैं कि अंतिम बर्स के छात्रों को नहीं देनी होगी परिक्षा, पिछले सेमेस्टर के अधार पर मुल्ली आंकन से रिजल्ड की तैयारी, वहीं दूसरी और चैतरपती साहुची महराज विश्विविद्याले के तरफ से लंबित बार्सिक परिक्षाओं के संदर्व में एक न्यू अपडेट निकल कर सामने आई है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि स्थगित परिक्षा का विस्तृत कारिक्रम आज व अन्तिम बर्स की परिक्षाओं 10 जुलाई से सुरू होंगी, परिक्षा 11 अगस तक चलेगी, विस्तृत कारिक्रम गुरुबार को विश्विविद्याले की वेब साइट पर अपलोड हो जाएगा, अन्तिम बर्स की परिक्षाओं तीनों पालियों में होगी, अभी तक एक पाली में प्रथम बर्स, दूसरी पाली में दित्ते वा तीसरी पाली में अन्तिम बर्स की परिक्षा होती थी, अन्य वर्सों की परिक्षा कराने पर फैसला अभी नहीं हुआ है, विश्विद्याले का मानना है कि 10 जुलाई से होने वाली परिक्षा के एक सबता बाद इस पर फैसला लिया जाएगा सी एस जे जे एमियों वह इससे संबद 11 जिलों के करीब 1100 से अधिक महा विद्यालों की सनातक वह परा सनातक की परिक्षाएं 25 फरवरी से शुरू हुई थी जो 16 अपरेल तक चलनी थी मगर करोना संक्रमन के कारण लॉकडाउन होने से परिक्षाए की अनुमती दे थी इससे विश्व विद्याले ने स्थागित परिक्षा करानी की तयारी कर ली है हलाकि अभी केंद्रों में कुछ बदलाब किया जाना बाकी है विश्व विद्याले के रजिस्ट्रा डॉक्टर अनिल कुमार यादब जी ने बताया कि पहले चरण में परि क्रम की परिक्षा पर फैसला लिया जाएगा फिलहाल कोविट-19 के सभी मानुकों को पूरा करने का केंद्रों को निर्देश दिया जाएगा और अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो मेरी इस वीडियो को प्लीज लाइक एंड शेर और सब्सक्राइब भी अवश्य करें और ऐसी ही न्यू लेटिस अपडेट्स के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले और मुझे इंस्टा और फेस्बूक पे भी फोलो आप चाहें तो कर सकते हैं जिसकी आईडी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेंशन करती हैं तो थैंक्स टू वाचि